आज पूरे देश में हनुमान जयंती मनाई जा रही है। ये बड़ी संख्या में हनुमान मंदरों में पहुच रही है। कहीं भगवान की एक जलक पाने के लिए भक्त लाइनों में खड़े हैं, तो कहीं उन्हें भोग लगाने के लिए 1100 किलों का लड़ू तयार किया गया है। जी हाँ आपने सही सुना, ये 1100 किलों के लड़ू को मदर प्रदेश के जवलपुर में हनुमान जी को भोग लगाया जाएगा। इससे पहले आप यहाँ लोगों में उत्सहा देख सकते हैं। यहाँ के पुजारी ने इस भोग के बारे में बताया और इसका उत्देशे भी बताया। बना करके इस प्रकास इसका फुल मिला करके लगवग 1100 को लोगा एले डू के नड़वान किया जाता है। हाँ आपने बहुत ही अच्छा यहाँ बात पूशी क्योंकि इसका हम लोगों की तैयारी लगवग 3 माए पहले से रखना पड़ता है। सारे और दिये जाते हैं पहले से कारिगरों को बाहर को बलाए जाता है और इसको बनाने में लगवग 15 से 20 दिन लगते हैं। और मद्वग प्रदेश दो जगे कारिगर आते हैं। इसमान लगवव 15 दिन हमारा निश्च्र सूट से लगता है। इसमान पूणे सदा पूणे शंकर प्राण बल्लबे अनमान जी जो है रुद्ध के रूपने हैं। इस भोग को देखकर यकीन ना भी दंग रह गए होंगे। अब इन हनुमान भक्तों की भीड़ भी देख लीजे। सुभा से ही दिली के कनार प्लेस में ये रामभक्त हनुमान जी के दर्शनों का इंतजार कर रही हैं। लोग राम नाम की माला चप रहे हैं। और इसी तरह हनुमान जी का नाम लेकर सब की खुशाली की मनोकामना कर रहे हैं। बिल्कुल उनके जो पसंद है लड़ू वो हमने कलेवा से स्पेशली मंगवाए हैं। के लिए कि उनका भोग लगाएंगे जो उनके फेवरेट मिठाई हैं। लड़ू बूंदी वो सब उनको चड़ाएंगे। सब प्रशाद सबने बातेंगे। इसी तरह से हम हनुमान जयनती मनाएंगे। क्या संदेश देता हैं। यह सबसे पहले तो एक अद्रता का संदेश देता है। हिंदू धर्म का जागृता होती है। और सब मिलकर इस्त्योहार को मनाएं, खुशी मनाएं, मीठा बातें, मीठा खुशाली रहें। यही सब संदेश देता है। बिलकुल हमें सुनने को मिला है। जो चार बज़े आएं, वो भी रश में ही घुसते आ रहे हैं। तो सुबह दो-दो-तीन बज़े के आएं, वो अब मुश्किल से आपाएं। हम तो हर मंगलवार को आते हैं सुबह यहां पर। हमारी पूरी लेडीज की एक मंडली है। हम 12-14 ओरते हैं जो हर मंगलवार को सुबह आती हैं यहां पर। तो आज हनुमान जमती भी थी लेकिन यहां देखकर के हाल तो लग रहा है कि दर्शन पता नहीं हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। पर चलो उनकी महिमा हैं यहां तक पहुंच गए वो ही बहुत बड़ी बात है। संदेश तो यही है हिंदुओं की क्या सारे ध्योहार एक जैसे ही होते हैं बस यह भीड भड़का है बाकी सब खुशी से रो एकठे हो रो हो त्योहार अच्छे से मनाओ अच्छा बोलो अच्छा करो सब का भला करो। आज बहुत महत्तपून दिन है आज राम जी के प्रिये भक्त हनमान जी का जनमोसव है अनमान जी हमेशा ही राम जी के सरूप प्रिये रहे हैं और आज का दिन बहुत ही महत्तपून दिन है। बता दें कि इस दिन भक्त मंदरों में जाकर हरुमान जी को भोग लगाते है और इस दिन को खुशी से मनाते है